हेलो VIRGO यानी KANYA राशि, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल एस हिंदी टैरो में। तो आज हम फ्रेंड्स ये 25 OCTOBER से 31 OCTOBER तक VIRGO यानी KANYA राशि के लिए PAST, PRESENT और FUTURE की एनर्जी देखेंगे। जो उनका PAST, जो रिसेंट PAST होगा और 72 आवर्स करंट एनर्जी और जो नियरेस्ट FUTURE है जो 25 OCTOBER से 31 OCTOBER तक की हम इसमें एनर्जी देखेंगे। तो चलिए देखते हैं, यूनिवर्स से पूछते हैं कि आपका PAST, PRESENT और FUTURE कैसा रहने वाला है VIRGO। तो ये आपका PAST के लिए आया है, रिसेंट PAST के लिए ये PRESENT एनर्जी है, 72 आवर्स के लिए ये FUTURE है और ये इसका गाइडेंस के लिए है। द PAST, ये VIRGO KANYA राशि आपके लिए PAST के लिए आया है, आया है। हो सकता है कि आपको जो PAST था वो काफ़ी परेशानियों से, काफ़ी दुख, दुखों से बीता हो। हो सकता है कि किसी किसी का इसमें इतना लॉस हुआ कि उसके पास कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ अपना खो चुके थे, सब कुछ अपना ख़त्म कर चुके थे। लेकिन जो नियर, नियरेस्ट PAST दिख रहा है उसमें आपको एक किरण दिखाई दी है, एक, इसमें एक नई ज्योति दिखाई दी है। आपने दोबारा से अपने PAST को अच्छा बनाने की कोशिश की है। अभी आप ने PAST में काफ़ी हो सकता है हीलिंग की है, तो इसमें हीलिंग की ज़रूरत थी, प्रेयर की ज़रूरत थी, मेडिटेशन की ज़रूरत थी। जो आपका सब कुछ ख़त्म हो गया था तो ये एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत होती इसमें नज़र आ रही है। हो सकता है कि कुछ लोगों की इसमें अच्छी नई बिगनिंग हो गई है, शुरुआत हो गई है, लेकिन जिनकी नहीं हुई है उनकी अभी तुरंत जो ये करंट एनर्जी है उसमें हो सकती है उनका PAST में नई बिगनिंग, नई शुरुआत हो चुकी है। और इसमें काफ़ी लग रहा है कि आगे आपको काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली हैं। एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी भी आपको ज़रूर मिलेगी, जो आपका खोया हुआ, जो PAST में आपने जो भी कुछ खो, खोया था वो सब कुछ आप वापस धीरे धीरे करके गेन पास कर सकते हैं। अब और अभी आपको आ, कुछ समय के लिए इसमें परेशानियाँ, दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन आने वाला FUTURE आपका काफ़ी ब्राइट इसमें दिखाई दे रहा है कि जिन्होंने इसमें अगर कोशिश की है अपने PAST में मेडिटेशन करने की, प्रेयर करने की, हीलिंग करने की, इसमें आपको डीप हीलिंग की ज़रूरत रिक्वायर्ड की गई थी इसमें। तो जिन लोगों ने इसके साथ भगवान के साथ अपना रिलेशन बनाया है और उनकी बिगनिंग अच्छी हो चुकी है, धीरे धीरे करके वो अपना FUTURE अच्छा बनाएँगे।
Knight of king of cups. तो ये आपकी प्रेजेंट एनर्जी है जो आपने नई बिगनिंग, नई शुरुआत आप कर चुके हैं, आप आपने PAST में हीलिंग कर चुके हैं, प्रेयर कर चुके हैं, तो आप एक अपनी प्रेजेंट एनर्जी आप काफ़ी अच्छी गेन कर चुके हैं। आप एक राजा की तरह दिखाई दे रहे हैं, आप बहुत सुलझे हुए हैं, आप सबकी परेशानियाँ, सबकी दुख तक, तकलीफें समझते हैं, आप सबकी मदद करते हैं, आप सबके साथ बहुत प्यार से, बहुत करुणा से, बहुत दया से पेश आते हैं। तो आप एक जो आप अपना जीवन बिता रहे हैं या जो आपकी करंट एनर्जी है वो काफ़ी खुशियों से भरी हुई है। आप का जो समय चल रहा है वो काफ़ी अच्छा है, वो काफ़ी आपको सुख देने वाला है, काफ़ी खुशी देने वाला है। आप आप इसमें बहुत खुश रहने वाले हैं, एक राजा की तरह आप रहने वाले हैं, राजा या रानी की तरह कह सकते हैं कि आप इसमें रहने वाले हैं। आप काफ़ी बहुत जल्दी इमोशंस में आप काफ़ी जल्दी बच्चों की तरह रूठ भी जाती हैं, लेकिन आप अपने आप को हैंडल कर लेते हैं। तो ये आपकी एनर्जी इसमें बता रही है कि आप काफ़ी सच्चे दिल के, सच्चे मन के, बहुत सुलझे हुए इंसान हैं और आपका जो फ्यूचर है वो काफ़ी ब्राइट हो सकता है। आपकी एनर्जी काफ़ी ब्राइट दिख रही है, काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। तो टेम्परेंस आपका फ्यूचर बता रहा है VIRGO(KANYA) के आपको जो थोड़ा बहुत गुस्सा आता है कभी कभार, तो या आपको उसमें पेशेंस रखने की ज़रूरत है, टेम्पर पर काबू करने की ज़रूरत है, अपने बैलेंस को बनाने की रख, रखने की ज़रूरत है। जो आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ है तो उसको अलग-अलग रखने की ज़रूरत है। जब आपको प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को आप इकट्ठा ना करें, जब आप कोई भी काम करते हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आप चलें। अगर आप रिलेशन के टाइम टाइम पर आप रिलेशन वाली बातें करें, काम के टाइम पर, जॉब के टाइम पर जॉब वाली बातें करें, ये सब आपको बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। इसमें आपको आप काफ़ी इसमें मजबूत दिखाई दे रहे हैं, आपका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट दिखाई दे रहा है। अगर आप अपने ऊपर काबू पाते हैं, अपने गुस्से पर काबू पाते हैं, अपने एंगर पर काबू पाते हैं, आप बहुत ही यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, आप काफ़ी नेम और फेम पा सकते हैं। तो आपका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट दिखाई दे रहा है। भले ही आपका PAST में कुछ चला गया हो, ख़त्म हो गया हो, लेकिन आपका फ्यूचर धीरे धीरे करके काफ़ी अच्छा, काफ़ी ग्रोथ करने वाला है। सिर्फ और सिर्फ आपको अपने अपनी लाइफ में एक बैलेंस बनाने की ज़रूरत है। एक जो आप चीज़ों को उलट पुलट करते हैं या कभी गुस्सा, कभी कभी प्यार, कभी आप मतलब कभी उधर कभी इधर की करते हैं, थोड़ा सा उस सब में काबू पाने की ज़रूरत है। आप बाकी आपका फ्यूचर काफ़ी अच्छा, काफ़ी ब्राइट रहने वाला है। तो ये गाइडेंस आपके लिए क्या कह रही है? VIRGO गाइडेंस बता रही है कि अगर जिस भी काम में आपको थोड़ी सी परेशानी, कोई भी दिक्कत आ रही है, तो अगर आप किसी बड़े बुजुर्ग की या कि, किसी परिवार वाले की, किसी की भी हेल्प लेकर जो भी काम करते हैं तो आप उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ पा सकते हैं, काफ़ी सक्सेस पा सकते हैं। ये ये सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड आया है, तो ये काफ़ी अच्छा कार्ड है, काफ़ी प्यार मोहब्बत से भरा हुआ कार्ड है का। तो आपको अपने मतलब बड़े बुजुर्गों के साथ मिलकर या उनकी सलाह लेकर या गुरु या मेंटोर की सलाह लेकर अगर आप काम करते हैं तो अपने प्रेजेंट और फ्यूचर को आप काफ़ी अच्छा, काफ़ी ब्राइट, काफ़ी सक्सेस बना सकते हैं। चाहे वो प्यार के लिए है, चाहे वो बिजनेस के लिए है, चाहे वो किसी काम के लिए है या पढ़ाई के लिए है, आप हर चीज़ में सक्सेस हो सकते हैं। तो आज के लिए VIRGO इतना ही। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए। मुझे आपके प्यार की, मोटिवेशन की ज़रूरत है, क्योंकि इससे मुझमें हिम्मत आती है, ताकत आती है। तो आज के लिए नमस्ते, थैंक यू सो मच।